नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज हम national scholarship portal का ऐसा इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे जो कि आप लोग के लिए एकदम न्यू है और ये इन्फॉर्मेशन अभी तक किसी ने नहीं बताए होंगे। तो अगर आप NSP में अपना scholarship को अप्लाई किए हैं तो ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। तो वीडियो को बिना स्किप किए ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखिएगा कि क्या मैं दिखा रहा हूँ और आप लोग को क्या मैं बता रहा हूँ। तो वीडियो आप ही लोग के लिए बनाए, आप ही लोग के लिए इन्फॉर्मेटिव वाला वीडियो है। तो वीडियो को अच्छे से थोड़ा सा टाइम निकाल के जरूर देखिएगा। और चैनल पर जो जो न्यू अभी तक सब्सक्राइब भी नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऑनलाइन और scholarship रिलेटेड ऐसा इन्फॉर्मेशन हमेशा पाने के लिए। अब वीडियो का आप लोग बहुत कम जन लाइक करते हैं, कुछ ही कुछ स्टूडेंट लाइक करते हैं। तो अगर आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, नहीं लगेगा तो आप डिसलाइक कर दीजिएगा। और आप लोग को थोड़ा सा शेयर करने का मन करेगा तो अपने फ्रेंड ग्रुप के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए नया इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करते हैं कि नया इन्फॉर्मेशन क्या है। तो हम अपना NSP का पोर्टल को ओपन कर लिए और स्टेटस को चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लॉगिन करते हैं। लॉगिन में हम लोग को पता चलता है कि हमारा status district nodal officer verify किए हैं या फिर स्टेट नोडल ऑफिसर, कहाँ पर क्या प्रोसेसिंग है, मेरिट लिस्ट बना के नहीं, वो सब चेक करते हैं। तो मैं अपना लॉगिन नहीं करूँगा। एक सब्सक्राइबर जो कि हमको ईमेल करके पूछे थे कि मेरा स्टेटस इस तरह का शो कर रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो चलिए मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। तो ये रहा स्क्रीनशॉट जो कि हमको ईमेल के थ्रू भेजे थे एक स्टूडेंट। मेरा घर झारखंड हुआ, आप देख सकते हैं ये त्रिपुरा का स्टूडेंट है। इसमें क्या नया है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। अगर आप लोग NSP अप्लाई किए हैं तो सभी के लिए इस तरह का इन्फॉर्मेशन जानना जरूरी है, किस तरह का नया नया इन्फॉर्मेशन। तो चलिए आप देख सकते हैं, सबसे पहले स्टूडेंट का यहाँ से देखिए इंस्टीट्यूट लेवल वेरीफाई येस है, स्टेट बोर्ड वेरीफाई येस है, आधार वेरीफाई येस है, अकाउंट वैलिडेशन येस है। यहाँ पर आप लोग का नया चीज़ है, आप देख सकते हैं मेरिट लिस्ट नो है। आप ध्यान दीजिए मेरिट लिस्ट नो है और यहाँ पर send to PFMS yes है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। जबकि हम लोग को मालूम है कि जब तक मेरिट लिस्ट नहीं बनता application send to PFMS नहीं होता, लेकिन ये स्टूडेंट का आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का काफ़ी स्टूडेंट के साथ हुआ होगा। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएगा, कोई भी दिक्कत है कमेंट भी जरूर कीजिएगा। चलिए इस वीडियो में डिटेल में बात करते हैं अभी इसके साथ क्या प्रॉब्लम है कुछ क्या नहीं। तो चलिए बात करते हैं। जैसे कि इसका मेरिट लिस्ट अभी नो है, लेकिन application send to PFMS पर पेमेंट हो चुका है। और यहाँ पर ब्लू कलर में आप लोग देख सकते हैं scholarship payment details has been push to PFMS for payment processing, मतलब इसका एप्लीकेशन को PFMS के पास भेज चुका है पेमेंट प्रोसेसिंग के लिए। तो इसका हम लोग PFMS में चेक करते हैं और आप लोग को डिटेल में बताते हैं कि इसका पेमेंट आप कितना दिन में और कब तक आएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो अब हम PFMS में इसका डाटा को पहले ही सर्च करके रखे थे। अब देख सकते हैं इसका डिटेल्स यहाँ पर सर्च किए तो बता रहा payment not initiate for the beneficiary. तो मैं पहले ही इसके लिए वीडियो बना चुका हूँ कि payment not initiate for the beneficiary का मतलब क्या होता है। इसके लिए मतलब ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको pfms में, pfms का सर्वर में आपका अकाउंट और आपका एप्लीकेशन को जब लोग लिस्ट को जारी नहीं करता, pfms का सर्वर में नहीं इंक्लूड करता, तो इस तरह का दिखाता payment not initiated for the beneficiary, लेकिन कुछ दिन में शो करता है। और कुछ कुछ स्टूडेंट का पेमेंट रिसीव हो जाने के बाद भी payment not initiate for the beneficiary दिखाता है कुछ कुछ स्कीम्स में, ठीक है, जिसका स्कीम का डाटा को pfms डिलीट कर देते हैं। पेमेंट देने के बाद उसका डाटा कुछ दिन शो करता है, फिर डिलीट कर देते हैं। तो payment not initiate for the beneficiary इस स्टूडेंट का दिखा रहा, तो कोई दिक्कत नहीं, इसको कुछ दिन में pfms में इसका डाटा को शो हो जाएगा। और इसका अभी application send to pfms for payment ज़्यादा दिन नहीं हुआ, 2 तारीख को इसका यहाँ पर मतलब मेरिट लिस्ट नो ही था और send to pfms for payment 2 जून को हुआ है। तो आप लोग को अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ऑनलाइन स्कॉलरशिप रिलेटेड वीडियो इस तरह का हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलता है दूसरा वीडियो नया इन्फॉर्मेशन पे।